यो, what's up guys, कैसे आपसे भी लोग, welcome back to another game video, तो guys, आज हम लोग 12 से खेलने जा रहे हैं, GDF 5, तो जैसे कि आपसे भी लोग को याद होगा, कि कुछ दिनों पहले हम लोग ने अपने best friend, underwater mafia को kidnap किया था, क्योंकि यार उसने हमारे घर से बहुत सारी महंगी महंगी गाडिया चो उने गुंडों की मदद से, Trevor को अपने घर से kidnap करवा दिया, और सीधा में order दिया, कि अगर एक दिन के अंदर, में 24 घंटे के अंदर, हम लोगों ने सही सलामत, underwater mafia को उस तक वापिस नहीं पुछाया, तो वो Trevor को मार डालेगा, अब यार देखो, ये सब सीन के बादना, Trevor को बचाना बहुत ज़्यादा important था, क्योंकि यार वो अपना बहुत अच्छा दोस्त है, हमेशा बुरे time में काम आता है, बट यार ये कामना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, एक बार को माल लोग की Trevor को बचाने के लिए, हम लोग underwater mafia को लेकर डगण बोस के पास जाते, तो क के पास ऐसी कोई secret चीज है, जिसके through वो हम सबको एक एक करके मरवा सकता है, अब ये सुनने के बाद में बहुत जाता, डर गया था, बट इस situation में एक ही बंदा याद आया, और वो था लेस्टर, बट यार आप लोग को तो मालुम होगा कि लेस्टर की हालत पिछले एक मंच से बिलकुल भी ठीक नहीं चल ले थी, और उसको ठीक करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका था, और वो था Humane Lab, क्योंकि वहाँ पर एक ऐसा injection था, जिसको लगाने के बाद, लेस्टर को तुरंट ठीक किया जा सकता था, तो उसी को चुराने के लिए, हमने को नहीं वहाँ जिसके थुरू वो हमें धम के दे रहा था कि वो हमें एक एक करके मरवा देगा, हमारा एंकाउंटर करवा देगा, तो उसका प्लाइन ये था कि हमने आज तक जितने भी क्राइम करे थे ना, उन सभी कि उसने एक रिपोर्ट फाइल बना के FIB को दे दी थी, ताकि वो हमें उसके बिहाफ पे हमें एक एक करके मार दें, बट डरने की क्या बात, जब तक लेस्टर है अपने साथ, तो लेस्टर ने भी एक बहुत अमेजिंग प्लान बनाया, FIB के वो सारे प्रूफ को मिटाने का, तो हमने क्या करा, पहले एक जाडू पोचे वाला बनके FIB की बुचाने के लिए उस बिल्डिंग में घुस गए, और आग बुचाने के बहाने, हमने वो सारा का सारा सर्वर डेटा, उसे जितना भी डेटा था, वो भी सारा एरेस करके जला दिया, और जो इंपोर्टेंट फाइल सी, वो भी निकाल के डिस्ट्रॉई कर दी, और अभी फिलाल हम लोग बिल्कुल सेफ हैं, वैसे अभी न मेरे कोई गाड़ी जो है, मैंने बाहर लाके खड़ी कर रखी थी, इस गाड़ी को पहले हम लोग चलके अंदर कर लेते हैं, और आज तो वैसे भी कुछ इंपोर्टेंट काम है, जो कि मुझे फड़ावट से निप्टान है, क्या हो गया भाई, वेट एक सेकंड, ओ भाई साथ, यह पक्का इस टाइम पर मेरे घर पर आ रहे होंगी, बट क्यों भाई, हेलो, फाई भी क्या करने, भाई यह लोग तो अपनी गाड़ी लेके वो भी पूरी की पूरी फोर्स के साथ, सीधा अपने घर पर आ चुके ह और भाई, यहाँ पर एक नहीं, दो नहीं, काफी सारे FIB के एजेंट्स हैं, और बहुत सारी स्वैट भी यह लोग अपने साथ लेकर आए हैं, यार अभी मुझे यहाँ से भागना चीए, नहीं, नहीं, मैं भाग बिल्कुल भी नहीं सकता, क्योंकि घर के अंदर लेस्टर है भाई, यार अभी नहीं, मुझे बिल्कुल भी नहीं समझा रहा कि मुझे क्या करना चीए, मैं इन लोग को मार भी नहीं सकता, क्योंकि मेरे पास बस एक बिस्टल है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ 16 बुलेट्स हैं, और भाई इन लोग को देखो, तो एक के बाद एक स्वै एक एक करके अपने घर में जाने के लिए वेट है, मैं थोड़ा साइड हो जाता हूं, अगर इन लोगों ने मुझे देख लिया ना, तो बहुत बड़ी घर बड़ हो सकती है, मुझे समझ नहीं, अभी मुझे यार क्या करना चाहिए, इन लोगों ने चारों तरफ से अपन करता भी हूं, तो हो सकता है कि ये लोग मुझे बीच रास्ते में मार की गिरा दें, क्योंकि चारों तरफ से तो इनोंने घर को घेरी लिया है, मैं भागूंगा तो इमिर को अराम से देखी लेंगे, मुझे ना एकदम ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए, गन को उपनी चु चाप से जाके बात करूँगा, तो शायद वो बढ़िया हो सकता है, और ये क्या कर दिया है इनोंने, हेलो सर, ओल्राइट गाइस, तो अभी ना मेरी फिलाल इनके बॉस से बात हो चुकी है, और इसकी बाते सुनने के बात तो मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहे है, क किसी ने खबर दिया कि वो सर्वर डेटा यहाँ पे इस खर में लाके रखा गया है, ये पका डगगन बॉस के अरकत है, वो बस हमें फसाना चा रहा है, लेकिन वो सर्वर डेटा हमने डिस्ट्रॉय कर दिया था, तो हमें कोई चिंता वाली बात नहीं हो, हेलो मत कर मेरे ठी है ना अभी डर नहीं लग रहा, वैसे हार इन लोगों ने पूरे के पूरे घर में एकदम कबाड इधर से उधर उठा के फैक दिया है, मतलब इंपोर्टेंट समान कबाड की तरह फैक दिया है, और अच्छे से भाई एक एक जगा चेक करने में लगे हैं, फ्रिज कोल के च स्टॉक चेक कर रहा है, भाई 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 इंवेस्टिकेशन चल रहा है, पर इने कुछ मिलने नहीं वाला है यहां से, और यहां पर भी अच्छे से चेकिंग चल रहा है, पूरा टेबल, चेयर, सब कुछ उठा के इधर से इधर फैक दिया है, और स्वैट सोल्जर्स ने भाई पूरा घर चारो तरफ से घेर रहा है, ताकि हम लोग यहां से कुछ लेकर भाग भी ना पाए, ढून लो भाई ढून लो तुमें कुछ नहीं मिलने वाला, वैसे वेट, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, उपर लेस्टर तो है, वो इतनी दिक्कत वाली बा का हुआ है, कास यारे लोगों से ना डून पा है, भाई हेलो, इतना सारा समान उठाकर फैक दे, एडलिस्ट बुक्स तो मत फैको, यार उसकी तो रिस्पैक करो, मतलब यार इतनी थगड़ी इंवेस्टिकेशन चल रहे है, पेंटिंग वहां से उठाकर इधर रग दी, कि क इंवेस्टिकेशन कंप्लीट हो चुकी है, और यह जितने भी FIB एजेंट्स हैं, यह सारे के सारे अपनी स्वायाट आर्मी के साथ यहां से वापस जा रहे हैं, चलो भाई, बाई, बाई, यहां पर दुबारा वापस मुड़ के कभी भी मत आरा, ठीक है ना, तो चलो भाई यह तो सारे के सारे अपना निकल गए, और अभी भी अंदर आजे से जादा आर्मी बची है, जो कि यहां से जा रहे है, फटाफट तुम भी निकल लो भाई, फाइनल यार आज तो बच गए पता नहीं कैसे, भाई, कसम से वरना हालत खराब हो गई थी, भाई, एक मिनट, इने अपने घर में उल्टा सीधा कुछ मिल जाता ना, तो आज यह लोग पका हमें यहीं पर मार के जाने वाले थे, क्योंकि अपने पास कोई गण भी नहीं थी, जिससे हम लोग अपने आपको प्रोटेक कर पाएं, फिलाल जो हुआ ठीक हुआ, यह लोग अपना यहां से जा चुके हैं, बट हमें नेक्स टाइम के लिए प्रिपेर रहे हैं, अपने पास कंज होना बहुत जरूरी है, क्योंकि इन्होंने हमें साफ साफ वार्निंग दी है, कि तुम हमारी परमिशन के बिना शहर को नहीं छोड़ सकते, अगले एक महीने के लिए, तो हो सकता है, य ले गए लोग, ऐसा नहीं हो सकता है, वेट एक मिनिट, लेस्टर इसी कमरे में रेस्ट कर रहा था, बट अभी वो यहाँ पर नहीं है, एक बार ही चेक करता हूं, अंदर अंदर अंडर वार्टर माफिया है, ओके, यह तो अपना चुप चाप यहाँ पर भ्योश पड़ा ह है, यह अपना यहाँ से निकल पाया, बट उन लोगों नहीं यहाँ पर इंवेस्टिकेशन नहीं करी का यार, क्योंकि नीचे वाले फ्लोर पर सारा समान इधर से उधर उठा के फैक दिया है, बट ऊपर वाले फ्लोर पर तो देख के ऐसा लग रहा है, जैसे वो लोग आए बैट के काम करते रहता है, बट यार, आज तो वो यहाँ पर भी नहीं है, तो फिर आखिरकार लेस्टर गया काहां पर वेट, अभी मिलको किसी के वाज है, वो देखो, फोन पर बात करता हूँ, अपना नीचे जा रहा है, फुल मस्ते में, भाई साब, यह अलग ही प्राण अब फिर कोई शो आ रहा है, मिलको तो यहीं नहीं समझा रहा, रुक जाओ यार, पहले चैनल चेंज करो, कुछ धंका लगाओ, पैसे कुछ देखना ही क्यों है, टीवी बंद करो, अभी मुझे से यहाँ पर बैठके बात करनी आ के यह सब क्या था, ओकेई, तो अभी ना म पेक नंबर से उन्हें कॉल करा, और बोल दिया कि इस घर में जो बंदा रहता है, वो बहुत बड़ा क्रिमिनल है, और हो सकता है, तुमारी फाइल्स उसी ने चुराई हो, क्योंकि FIB को हमारे उपर पहले से ही शक था, और इसकी बात के बात वो हमारे उपर, मेंस हमारे घर में ढूंडा डांडी करने के लिए आये, और जब ढूंडा डांडी करने पर उन्हें कुछ ना मिले, तो उनका शक हमारे उपर से खतम हो जाए, जो कि हुआ, वो लोग यहाँ पर आये, फिर चुप-चाप से बेचारे यहाँ पर चले गए, फाई साब लेस्टर क्या ही दि देने के देने पड़ जाते, फिलाल अभी जल्दी से वाली गाड़ी में ले जाकर पहले तो अपने गाराज में खड़ी कर देता हूं, क्योंकि इसकी बाक में जो पैसे मैंने रख दिये थे, वैसे मुझे मालूम है, आप लोग क्या सोच रहो इतनी देर से कि आखिर हम लो लोग सीधा यही पर आ गए थे, अपनी गाड़ी बाड़ी लेकर, फिलाल हाँ, मुझे ना अपना यार थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, क्योंकि लेस्टर ने मुझे साफ साफ बोला है, कि हो सकता है FIB के एजेंट्स हमारा पीछा करें, मेलनी हमें कोई छोटा मोटा क्रा पर जा रहा हूँ, मुझे अभी लेस्टर ने यह भी बोला है, कि मुझे अपने सारे काम निपता लेने है, क्योंकि उसने पूरा ब्लान बना लिया है, कि किस तरीके से में ट्रावर को बचा के लाना है, और किस तरीके से डगगन बोस और एल रूबयो का खेल खतम करना है, तो उसका काम करने के लिए हमें पहले थोड़े बहुत अपने काम निपता लेने होंगे ताकि अगर वो एजेंट्स हमारा पीछा कर रहे हो तो उनका भी डाउट क्लियर हो जाए और हमारा भी कोई नुकसान ना हो अपने बिजनस में तो फटा-फट से पहले वहाँ पर चलते हैं वैसे भी मैं जाने वाला हूँ सीधा उस जगा पर आप लोग को याद होगा कुस टाइम पहले हमने कुछ कार्स की डील करी थी ना वो कार्स अभी तक अपने फरारी वाले न्यू शोरूम पर पहुची नी है वो कार्स बस मुझे पता करनी है आखिर वो लोग भेज भी रहे हैं या फिर ने तो वो कार महाँ पर पहुचानी है फिर उसके बाद सीधा ट्रावर को बचाने के मिशन में जुट जाना है सही से क्योंकि भाई ट्रावर इस नाइम पर सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है आल राइट गाइस तो भी ना फिलाल हम लोग अपनी बाइक लेकर पहुचने वाले हैं सीधा उस गिराज पे जहां से मुझे वो सारी के सारी कार्स पेक करनी है और लेकर जानी है अपने नए वाले फरारी शोरूम में बट आर मुझे यह नहीं समझा रहा कि उन लोगों ने खुद बोला था कि हम लोग उसी दिन तुमारी सारी कार्स खुद पहुचा देंगे बट आज पूरा एक हफता होगा है कोई भी गाड़ी हमारे शोरूम पे नहीं पहुची है वैसे हर एक पार ही आप लोग इतर ध्यान से देखो कहने कर तो यह इंडस्ट्रियल एर्या है और इतर एक से बढ़कर यह गाड़ी खड़ी भी है यह लेकर मैं अपनी बाइक लेकर कहां पे आ गया हूँ मुझे उस गिराज में जाना है और लास्ट टाइम भी मिलको गिराज का रस्ता पता नहीं था मैं पता नहीं कैसे पहुँच गया था बट अभी मुझे समझ नहीं आ रहा है मुझे अपनी बाइक लेकर कहां पर जा है इतना मुझे याद है कि वहाँ पर कुछ railway tracks कहे हुए थे तो हो सकता है यह वाला जो railway track है यह भी वहीं पर जाता हो इदर दो चुके हैं और यह रहाइस वह एंट्रेंस जहां से मैं अपनी लेकर अंदर जाने स्वेराऊस में लेट्स को फड़ाफट से चलते हैं शटर अपना मस्त कुल गया है मैं अपनी बाइक लेकर जाओ मुझे यह चीज़ समझ नहीं रही बाइक लेकर ही चलते हो छोड़ो एक्स क के सबसे बड़े अंडर्ग्राउंड गिराज में वैसे यह एक बहुत बड़ी पार्किंग यह यह बहुत बड़ा स्टेडियम है जहां पर पूरे टाइम एक दाव मस्त रेस लगते रहते हैं रेसर्स की एक से कार्स यहां पर लेकर आएवे हैं और क्या ही पूरे दिन बाइक की स्पीड भी कोई कम नहीं है बट उसके साब से लोग अपनी कार्स को बहुत अच्छे से चला रहे हैं और बहुत तेयर चला रहे हैं इसको तो मैं पीछे करके रहा है चल तो निकले यहां से अपना और बहुत बगल में लिए गारी घुमा के ट्रैक कहां पर है या यह है रास्ता मतलब वाइट लाइंस के बीच में गाड़ी चलाने है यहां पर ना कभी आएंगे यार हम लोग भी रेस करने कोई बड़ी आसी कार लेकर फिर बहुत जादा मचाएगा क्योंकि यह कार की रेस हो रही है पर मैं बे मतलब इनके बीच में अपनी बाइक जा भाई तू अपना जा हाँ वैसे मैं यहां पर किसी और काम के लिए आया हूं मुझे यह सारी के सारी गाड़ियां पता करने हैं इन्होंने डिलेवर क्यों नहीं करी और मैं अपना अलगी मस्ती में रेस में लगा पड़ा हूं फिलाल गाईस इदर देखो लंबोग निस से आना है लिमिटेट एडिशन कार भी हमें मिलने वाली है अपनी वाली तो आपको पता यार घर पर ब्लास्ट हो गई थी मतलब किसी ने जान मुझके उसे पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया था बट ठीक है यार अब ये कार हमें वापस मिल जाएगी फिलाले आप पर ओवेट ये कौन सी कार है यार एक सेकिंड ये कार तो मैं पहली बार देख रहा हूँ मैं अंदर जा सकता हूँ ना मैं टापके चल लेता हूँ एक बार ये अंदर मुझे पता करकर आना है आकिर ये कौन सी कार है भाई साब क्या ही तगड़ी लुक है इस कार की बिल्कूल मतलब लै लेट्स को ये गाड़ी तो एकदम मस्त मैं चलाने वाला हूँ फिलाल अभी न मुरको चलके उन बंदों को ढूंडना है जो यहां पर रहते हैं लास्ट टाइम उनसे मेरी बात हुई थी शायद सामने कड़े हैं रुख जाओ मैं अपनी बाइक लेके ना सीधा होनी के पास च कुमारा हो जाएगा मैं हेल्मेट क्यों पहन रहा हूं मुझे लाइट्स बंद करनी हैं हेल्मेट उतारके जल्दी से हम लोग ना इनसे बात करने के लिए चलते हैं वेट यहां पर तो पूरी शॉपिंग ओपिंग चल रही है यह लेडी यहां पर जुटे खरीद ने आई यह खरीद रहें शायद यहां पर रेसिंग से पहले सब जरूरी होता है और इससे मेरी इससे बात हुई थी और इससे बात कर लेते हैं पहले हम लोग और यह कह रही है कि कास डिलेवर करना भूल गी थी बट अभी फिलाल इसने अपने वरकर्स को फोन करके बोल दिया है और जाकर अपना अराम से रेस करूं बठा यार खाली पीली एक्सिडेंट हो जाएगा और लेने के देने पढ़ जाएंगे आपर कार रेसी बढ़िया रहते कार लेकर रहेंगे तो रेस करेंगे फिलाल अभी बाहर जलते हैं ओके गाइस तो अभी ना फिलाल मैं अपनी बाइक पीछा कर रहे हैं नहीं आर ऐसा नहीं होगा वो कार तो बंदा यहां से लेकर चला गया पीछा कर रहा होता हो तो पीछे ले आता ना फिर गाड़ी खेर चोड़ो अभी ना फिलाल मुझे पनी बाइक लेकर यहां से निकलना चाहिए बट इस साइड का जो रास्त है वह तो क्यों वीट भाई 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 को समसे यह लोग अभी मुझे लग रहा है कि भाई सच्ची में पीछा कर रहे हैं मैं एक बारी ना अपनी बाइक को इस गली में लेकर जाता हूं और अगर यह लोग यहां पर भी लिया ना तब तो 100% प्रूफ हो जाएगा कि यह लोग मेरा कर रहे हैं नहीं है और वो लोग मैं खाली पीली उनके उपर शक कर रहा हूं भाई वो लोग आ गए अपनी गाड़ी लेकर भाई वीट यह फाईब की एजेंट सची में बहुत जाद ही डेंजरस निकले यानि की लेस्टर ने बिल्खुल सही बोला था कि हो सकता है वो मेरा पीछा करें और वो लोग मेरा पीछा कर रहे हैं सही है कि मैंने उसकी बात को सीरियस लिया और अभी तक मैंने कोई भी गलत काम नहीं कर रहा है किसी बंदे को मारा वारा भी नहीं है और उल्टा भी तो मैं वैपन्स खरीदने जा रहा था सही है मैं वैपन्स करीदने नहीं गया वरना अगर देख लेतों तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती और मैं सोच रहोंगी वो लोग अभी पीछा नहीं कर रहे हैं वो लोग अपनी गाड़ी मेरे अगल बगली घुमाया जा रहे हैं मैं जहांपे भी जा रहा हूँ बोलह पनी खार लेकर फटा फट से भाप पहुच जा रहे हैं फिर लोकेशन कैसे ट्राइक कर रहा है है रुख बरना एक रहआ पनी गाड़ी को थोड़ी पतली गलियूं में घुछेड़ता हूं फिर देखता हूँ यह लोग अपनी कार कैसे यहां पर आने वाले हैं ऐसी जगह से बाइक निकालूगा ना पता भी नहीं होगा एने रस्ता वैसे मुझे खुदी नहीं रस्ता पता यारी मैं कहां आ गया हूं वेड हाँ यह वाली गली में चलते हैं पता नहीं उन लोगों ने देखा या नहीं बट ठीक है अभी शायद स लेस्टर को भी बचाना है और सामने एम्यूनेशन की शोप आगी फटा फटसे ना वैपन्स भी खरीद लेते हैं मेरे पास भाई कुछ भी गन वगरा नहीं है बस ही एक सस्ती सी पिस्टल है अरे यह तो वैपन की शोप बंद पड़ी है यह अच्छा नहीं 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 नह खड़ी करता हूं और जल्दी से चलते हैं हम लोग सीधा अम्यूनेशन की शॉप में अगर एकाद M416 भी मिल चाहेगी ना तो बहुत ज्यादा बढ़िया रहेगा हेलो अब खुल क्यों नहीं नहीं साफ साफ लिका हूँ है ओपन ओल वीक 24 आर्स और वैसे भी इधर भी शूटिंग रेंज लिखा हुए ओपन है भाई साफ यह लोग अपनी कार लेकर यहां पर भी पहुच गए मैं वापिस जा रहा हूं जिदा उस जगह पे जहां पर अपना गेराज है और भाई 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 वेट इधर इधर क्या चल रहा है वहलो चा गाडियो को लेकर पहुचता हूं अपने शोरूम पे तो ओके गाइस अब इना फिलाल यहां पर देखते ही देखते सिर्फ उर सिफ पांसे चे वरकर्स ने इतनी सारी गाडियां दस मिनट के अंदर ही अपने ट्रेलर पे लोड करवा दिये फिलाल अभी जल्दी से हम लोग इस जोकर को मार करें बहुत पुरी तरह एक सेटर यहां से निकल 誉ब झाल तो के से मार है इसमेर निकल टीरी अब निकल ल। थूब चाप निकल ले कहा सै पहले सुबह सुबह लड़ रहे हैं भट यह मैंने क्या कर दिया FIB के officers मेरा पीछा कर रहे थे अब बस उन लोगों इस चीज ना देखियो फिलाल दूर दूर तक मुझे उनकी कोई गाड़ी नहीं नजर आ रही मैंने यार बस यहां पर एक छोटी सी लड़ाई छुडवाई है वो गन के उपर यह मैंने उन्हें भगाने के लिए करा था बस बाकि यार ठीक है इतनी सारी गाड़िया आज हम लोग अपने शोरूम पे लेकर जाने वाले है कितना जादा बढ़िया लग रहा है अपना जो नहीं वाला शोरूम है उसमें तो में साथ से इतनी जगा भी नहीं है जितनी कार्स हम लोग एक ही बार में लेकर जा रहे हैं तो चलो भाई फटावट से लियाओ अपने ट्रक को अराम से अराम से देख के लाओ अगर अगर हम लोग काउंट करें तो कम से कम अभी अपनी पीछे चार ट्रक चारो ट्रक में से चे ङए और भी कुछा कार्स यो कि बाद मेंец मियांगी बट फिला से ये लेके चलते हैं ओके गाइस तो फाइनली हम लोग अपनी बाइक लेकर पहुचने वाले हैं सीधा अपने नए वाले शोरूम पे मैंने लमार को भी फोन करके यहां पर बुला लिया है क्योंकि यार वही है एक बंदा जो कि इस काम में अपनी सबसे ज़्यादा हेल्थ करवा सकता है तो उसका बस यही काम है कि वो सारी की सारी गाड़ियां जो है न वो इस ट्रक्ट पे से अनलोड करवा के शोरूम के अंदर करवा देगा वैसे यह काम यह लोग खुद भी कर देंगे बट लमार रहेगा तो थोड़ा ध्यान से हो जाएगा और हेलो बाई साब अराम से चला लो पीछ झरते हैं और यह कहरा कि कोई दिक्कत वाली बात नियुक्त थो अपने काम पर ध्यान दो यह सारी कि सारी गाड़ियां जो है अराम से लोड करवा के mins अन लोड कर वा जोरूम के अंदर करवा देगा फिलाल अभी अपना काम हो चुका है अब मैं जल्दी से लेस्टर को फो बात हो चुकी है और ट्रावर को बचाने के लिए उसने जो में पहला काम करने के लिए बोला है ना भाई उसको तो सुनके ही थोड़ी बहुत हालत से खराब हो रही है अब यह देखो इस ताइम ना अपने लिए सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है कुछ वैपन क्योंकि अपने पास कोई भी गन नहीं है सिंपल से भी गन नहीं है मतलब कुछ पिस्टल्स है जिसमें भी पूरी आमो नी है और सीन कुछ ऐसा है कि डगगन बॉस ने लोस और पूरे की सैन अंडर्यास की जितनी भी आमिशन शॉप थी वो सा प्रेटैके सारे क् फूद अपने पास मंगवाली हैं क्योंकि इसको मालुम हैं कि हमें वैपन यहीं से मिलते थे और bizi को सारा म懁त्या खत्रा उसका घ्यार सब्वेरा मैं उसकी है क्ठार्फ उससारा का खत्म हो जाएंगा पर हमें ए पर हमें वなる है नहीं एक मतलब हाइवे पर पहले वहाँ पर चलते हैं और मुझे यह नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार मैं चलते ट्रक पर कैसे कूद जाओंगा एकी बार में मुझे कुछ ऐसा करना होगा कि बस वो ट्रक रुके मैं उस ट्रक के अंदर कूदू फिर हम लोग उसमें बैठ के मिलिटरी बेस जाएंगे और वहाँ से चुप चाप से वैपन चुरा के हम निकल लेंगे फिर उसके बाद लेस्टर अगला काम बताएगा ओके गाइस तो अभी ना फिलाल मैं अपनी बाइक लेके सीधा उस ब्रिज पे पहुंचने वाला हूं जिसके नीचे से वह मिलिटर नोखनी डीआ का ट्रक यहांपर आए तो मैं उसे किसी तरीक से रोक दूऊर से मेरे उपर शक भीइना हो कि कि एे ट्रक किसी ने जान मुझके रुका है तो मिञविट उस तरीक यह रहे गा कि यांपर उस ट्राफिक जेम लगा दे तो ड्राफिक जाम लगाने के लिए पेसिंजर भी एक ही था बस में, वह भी पेसिंजर नी में को कंड़क्टर लग रहा है, खेटी गार जो भी हो, अभी हमें बस मिल चुकी है, हम लोग एक लेन क्या पूरा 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 रोड ब्लॉक कर सकते हैं, पर क्या दिक्कत हो रही है, तिरे को जाना तेरी, एक सिकिन दो मिनेट यार, पहले न हमें इसकी थोड़ी सी बैंड बजाता हूँ, हाँ, क्या हो गया, निकले यहां से, चुप चुप चाप, एक और खायगा, एक और ले फिर, अब चुप चाप यहां लेटे रहे, ठीक है, यह ले एक लात भी ले ले, बड़ा भी फाल तू मत बोल, क्योंकि यह काम अपने ले बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, हमें कुछ भी करके, आज वैपन सही है, जोई, किसी को नहीं मारा, किसी को नहीं मारा भी वो ट्रक के पीछे पड़ी विया पुलिस, मुझे भाई, आज कसम से बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, कि बस F पता करना है, ट्रक कैसे आने वाल है, नीचे से पता करूँगा तो बहुत टाइम लगेगा, एक काम करता हूँ, हम लोग ना सीधा ब्रिज के ऊपर चलते हैं, अपनी बाइक में या पर घुमा की खड़ी कर देता हूँ, रुख जाओ, एक दम मस तरीके से, तो ये अपनी खड़ी होगी, अभी हम लोग बाइक में से निकलते हैं, और एम्बुलेंस आरे हैं, रुख जाओ, शायद उस बंदे को किसी ने रिपोर्ट कर दे होगी, बस लेके मत चले जाना, बस इंपोर्टेंट है अपने लिए, ठीक है तो पैरामेडिक्स आ चुके हैं, उसका ध्य खड़ान रखने के लिए, फिलाल अभीना बस मुझे यहां पर बैठके इंतजार करना है उस ट्रक के आने का, और ऐसा इंतजार नहीं करना कि वो जब आ जाया ता मैं नीचे जाओ, मुझे बहुत पहले से ही पता होना चाहिए कि ट्रक आने वाला है, इसलिए मैं अपनी सा दूर तक कोई भी नजर नहीं आ रहा, गाइस देखो अभीना फिलाल मुझे दूर से एक मिलिटरी का ट्रक आता हुआ तो नजर आ रहा है और इसके उपर शायद से वेपन्स भी लोड हो रखे हैं, मुझे तो लग रहा है कि यही वो वाला ट्रक है, जिसका हम लोग आपर इतनी देर से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि लेस्टर ने में जो टाइम दिया था, यह एक्जक्ट उसी टाइम पर आ रहा है, फिलाला भी मुझे जल्दी से अपनी बाइक लेकर नीचे आना चाहिए, और बस के अंदर बैटके मुझे रोड ब्लॉक करना होगा, क्योंकि अ निकल गया, तो भाई अपना बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो सकता है, लेस्ट गो, थोड़ी कमी स्पीड में हो, अपने को टाइम मिलेगा अपना पूरा काम करने का, तो वो उस वाली लेन पर आ रहा है, और उस लेन पर मेरे साब से कोई भी गाड़ी नहीं है, निकल से मुझे अपनी बाइक लेकर ऊपर जाना है, क्योंकि टाइम आ चुगा उस टाइम में जम्प मारने का, भाई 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 वेट, भाई अगर ये जम्प फेल होई ना, तो कसम से बहुत तेज चोट लगने वाली है, फिलाल अभी मैं ये फेंस टाप के इस साइड आ अभी बस को ठोक ठोक के विचारा तिर्चा करने में लगा हुआ है, बाकी बंदे भी यहाँ पर आ गए हैं, जो कि ट्रक को ठोकने में, मींस बस को ठोकने में लगे वे हैं, ओके गाईज, तो अभी ना, फिलाल इसने टक कर मार मार के बस को बिलकुल टेना कर दिया है, और फाइनली, अपना जो ट्रक है, वो यहाँ से चल चुका है, अभी मुझे ना, चुप चाप से, यहाँ पर जो तगडे तगडे वेपन्स पड़े हैं ना, यह सारे के सारे चुराने हैं, हर डबबे में तगडी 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 गंस पड़ी भी हैं, बस थोड़ा सा बैलें इसने जटके से रेज दी, या फिर ब्रेक दी, तो हम लोग मुझे बल नीचे करेंगे का समसे, गाइस, अभी ना, मुझे इन वेपन क्रेट्स में से बहुत तगडे तगडे वेपन्स मिल चुके हैं, फॉर एक्सांपल, AK-47, M416, Stun Gun, AWM Sniper, जहां तक मुझे लगता है, इस वाले बैग में एक्स्ट्रा कैरी कर रहा हूँ, क्योंकि यार देखो, गन तो पूरे डाइम चलेगी, पर गन में जब गोलिया ही नहीं रहेगी, तो उसका फायदा क्या, इसलिए जितनी जादा अपने पास ammunition होगी, उतनी देर तक हम लोग तभाई मचा सकते हैं, तो अ आई टाइम पर हमने मस्ट जंप मार दी, सारे weapons अपने पास आ चुके हैं, मुझे जल्दी से रोट, ओ भाई, हेलो, अभी क्या पागल है क्या भाई, मैं अराम से रुकना चाह रहा था, हैर छोड़ो यार, किस्मती खराब है, फिलाल अपने पास weapons आ गये हैं, इससे ज़्य आदा बढ़िया कुछ नहीं हो सकता, अभी मुझे जल्दी से जल्दी यहां से कोई गाड़ी उठानी है, और फटा फट से निकलना चाहिए, मुझे सीधा लेस्टर के पास, उसके पास जाना नहीं है, मुझे पहले से कॉल करके बता देना चाहिए, कि अपना प्रॉपर का हो चुका है, वेपन्स अपने पास आ गए है, अब हमें आगी क्या करना होगा लेस्टर को बचाने के लिए वो बता, फिलाल यह चोड़ो भी मुझे बहुत सही बाइक यहां से मिल चुकी है, जल्दी से बाइक पर बैठते हैं, और लेस्टर को कॉल करते हैं, और चलते हैं सीधा लॉस सैंटोस की तरफ, क्योंकि शायद से लेस्टर अब जो प्लान बताने वाला है, उसमें हम लोग ट्रावर के पास ही जाएंगे, और राइट गाइस, तो अभी फिलाल में अपनी बाइक को फुल स्पीड वी में भगाता हुआ लेकर पहुत चुकाओं सीधा लॉ इसक्यू करवा के ही वापिसान है, तो मेंली जो लेस्टर का प्लान है, वो हर टाइम तो देखो भाई सक्सेस्फुल जाता ही है, इस इस प्लान पर मैं पूरा विश्वास करके साथ साथ जाने वाला हूँ, विलाल उसने मुझे पहले बोला है, कि तुमना अपना पूरा क्योंकि हो सकता है डगण बोस या एल रूबियो के बोडी गार्ट समय पहचान ले, तो सबसे पहले मैं आ जुका हूँ सीधा, सेलोन, बार्बर के शॉप पे, यहां से अपने थोड़े हैर वगारा चेंज करवा लेते हैं, थोड़ा कलर वगारा करवा लेंगे तो शायद ह करके पूरा का पूरा बंदा ही चेंज कर डाला है, मतलब क्या रभी ना देखके बिल्कुल भी नहीं ऐसा लग रहा है कि जैसे सामने माइकल खड़ा हो, पूरा की पूरे हेर स्टाइल, हेर स्टाइल चोड़ो यार, हेर के कलर भी पूरे चेंज कर दी हैं, वैसे हमें यही कि कोई भी माईगल को पहचान ना पाए मुझे नहीं लगता भी कोई पहचान पाएगा क्योंकि भाई एक 40-45 साल का आदमी अब 23 years का जो लग रहा है फिलाल अभी बस मुझे थोड़े से कपड़े चेंज करने है क्योंकि वैसे कोई पहचान है ना पहचान है सिधा साबर बन और यहां से में बढ़िया बढ़िया कपड़े मिल जाएंगे जो कि हमें चाहिए हैं और हमारे उपर मस्त एक दम सूट भी करेंगे फटा-फट से पनी बाइक को यहां पर रोकते हैं और जल्दी से चलते हैं शॉप में एकडम best best कपड़े हम लोग लेकर जाने वाले मुझे थोड़े उस टाइप के पड़े चीया है जो बंदी बीच वगेरा पर जाते हैं गुमने के लिए उस टाइम पर यूज करते हैं लेट्स को यहां से पता करते हैं कौन से क्लोट्स हैं यहां पर गाइस उपर के लिए श तो ये भी होगी अब बारी है glasses की glasses देख लेते हैं कौन से सही रहेंगे बिल्कुल लुक एकदम change करके जाने कोई भी बंदा हमें पहचान ना पाए हो पर यह वाले काफी जदा सही लग रहे हैं पर यह कुछ अलग चीज है तो इसमें black वाले ले ले लेते हैं लेट्स को पूरा का पूरा भी बंदा ही चेंज हो चुका है बाई मैं खुद ने विचान पारा दूसरा बंदा क्या बचाने का ठीक है अपनी पेमेंट वगए हो गई है फटा फटा हम लोग यहां से चलते हैं सीधा एक बार मैं को लेस्टर को कॉल करना होगा क्या कि कितने बजे की फ्लाइट भाई यहां पर कुछ हुआ क्या उत्तेरी मैं वही कांट जो मैं शॉप में घुसा था ना कुछ ब्लास्ट हुआ यहां पर अभी तक कोई फायरफाइटर एंबुलेंस वगरा नहीं पता निया लोस सेंटोस का बुरा ही हाल है पता नहीं कैसे पुरा जाओ अभी और राइट तो अभी मेरी फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है और लेस्टर कह रहा है कि अब तुम सीधा एरपोर्ट ही चले जाओ क्योंकि टाइम भी काफी जादा हो गया है आठ बचे की फ्लाइट ही है और इस ताइम साड़े छे बज रहे हैं अगर एक बा पाइलेट है उसमें काफी सारे पैसिंजर्स भी होंगे तो टाइम से जाएंगे टाइम से पूछेंगे जादा वेट रहेगा क्योंकि वह फ्लाइट हमारे लिए वेट नहीं करेंगे अगर हम लोग बाइचांस लेट हो जाते हैं तो भी फड़ापट से पॉस्त है सीधा ए एरपोर्ट पे फटाफट से हम लोग चलते हैं सीधा अपने प्लेन में और उसमें बैट कर निकल लेते हैं कायो पैरिको आइलेंड में लेस्टर को बचाने के लिए आज कुछ भी हो जाए उसको बचा की हम लोग रहेंगे बट वेट एक सेकिन हेलो सामने प्लेन जा रहा ह बट में डायरेक्ट पेरपोर्ट के इंदर क्यों जा रहा हूं मेरे पास टिकट है मुझे नॉर्मली टर्मिनल से जाना चाहिए बाकी लोगों की तरह वरना गड़वर्ड हो जाएगी सब लोग मेरे उपर शक करने लग जाएं कि वही पुराना माइकल वापस आ गया पिला ही है वो बंदे को ले जाकर ही देखा जिसके हम चुरा के लाए थे लेट्स को यहां पर एरपोर्ट सेक्यॉर्टी के लिए दो पुलिस ऑफिसर्स कड़े वे हैं मस्त गंस लेके बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं मेरे बैग में भी गंस है वो मुझे चलानी नहीं लेकिन गाइस सारी के सारे पैसेंजर्स बहुत देर से वेट कर रहे थे प्लेन में बैठे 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 बट फाइनली पूरे के पूरे आधे घंटे बात पाइलेट भी आ चुक है प्लाइट धूरी सी डिले होगी है बाई अपनी बट टाइम आ चुका है यहां से टेक ओफ करके कायो पेरिको आइलेंड निकल लेगा वैसे मैं सुच रहा था क्यार कोई बहुत बड़ी फ्लाइट होगी आकर लेस्टर इतना जदा प्रैशर पता नहीं क्यों बना रहे था हम पर यह एक नॉर्मल सा फ्लाइट है बट सीन कुछ ऐसा है ना बड़ी फ्लाइट इसले नहीं है क्योंकि कायो पेरिको आइलेंड की जो एयर लाइन है ना खेर वो तो बहुत जादा बड़ी है बट उसके अगल वगल जो ट्रीज है ना उसमें बड़े प्लेन की जो विंग्स है ना वो भिड़ सकते है इसलिए महां पे बड़े प्लेन को ले जाना बहुत जाता मुश् राइड गाइस तो फाइनली अब यो पहुत चुके है कायो पेरिको आइलेंड सुबह के दस बच रहे हैं लेंडिंग का टाइम आ चुका है और भाई कसम से भले एपनी फ्लाइट उड़ी देर से हो बट पुचाया एकदम टाइम पेस पाइलेट ने और क्या ही बढ़िया और हर का कलर ब्लैक है काफी जादा खतरना कैसा लग रहा है जैसे हां पर कोई माफिया आने वाला हो बट वेट लेस्टर ने का था अपनी व्याइपे एंट्री होने वाली है तो क्या वो व्याइपे एंट्री हमारे लिए है गाइस येस हम लोग बिल्कुल सही थे यह जो बॉड़ी गार्ट्स लेकर आयों फुल तकड़ी तकड़ी कार्स लेकर इस सारे के सारे हमारे लिए हैं फिलाल जल्दी से चलके मैं अपनी गाड़ी में बैठता हो फाइक साब कित्ती जादा तकड़ी जी वैगन अपने यहां पर आ रहा है लेट्स गो आई साब मजे हो त यह सब हमने जान मुझके दिखावे के लिए करा है ताकि एल रूबियो डगगन बॉस को तो शक ना ही हो साथ ही उनके जो बॉड़ी गार्ट्स है ना उनको भी बिल्कुल शक नहीं होना चाहिए कि यहां पर माइकला है क्योंकि आज रात ही जब पूरा अंधेरा हो यहां पर तब हम लोग जाएंगे एल रूबियो को पकड़ने के लिए क्योंकि इतना पता चला है भी मुझे लेस्टर से कि डगगन बोस तो शायद यहां पर नहीं है बट एल रूबियो यहां पर है और उसकी बहुत सारी सेक्योरटी भी है अगर हम लोग एक बारी एल कोई टावर पे है बहुत चादा तकड़ा आइलेंड बना रखा यार कसम से इस बंदे ने ओकी गाईज तो फाइनली हम लोग कायो पेरिकू आइलेंड की सबसे बेस्ट लोकेशन पर पहुत चुके हैं अभी फिलाल मैं काड़ी से बाहर आ गया हूँ चल करना यहां के स्ट इतने भी बंगलोस है ना उसमें से 60 नंबर बंगलो हमारा है मतलब कि आज हम लोग वहां पे जाके रहने वाले हैं लगता है कि आज शाम को यहां पर बहुत मस्ट पार्टी होने वाली है क्योंकि फुल लाइट स्मोक का सेट अप हो चुका है फिलाला भी हमें कोई पार्ट होते रहते हो कि लोग enjoy करने आते हैं बट हम लोग यहां पर mission करने आया है travel को rescue करवाने का तो हमें उस पर focus करना है तो मुझे सबसे पहले न अपना बंगलो ढूणना पड़ेगा कौन सा है उसने मुझे बोला था 16 number बट यहां पर तो मुझे देखने में ऐसा लग रहा है टोटल बंगलो ही 16 है एक बारी में वाला चेक करता हूं यह कौन सा number है कोई है तो नहीं अंदर कोई भी नहीं है इसमें तो कोई नंबर ही नहीं लिखा भाई वह अलगी पागल बना रहा है वेट 16 number को में काम करता हूं वे जो सबसे सामने वाल है हम लोग उसमें चलके रहते हैं क्योंकि सबसे बड़िया वीव वहीं से मिलने वाला बाकि कोई दिक्कत वाली बात सारे के सारे खाली पड़े हैं क्योंकि सब अपना बीच पर घूमने गए वहां आइलेड में पूरा इदर घूम रहोंगे इसी का फायदा उठा कर तो हमें आज ट्रैवर को रेस्क्यू करवाना है यह वाला शायद इसमें कोई रहता है उसके बैग वगरा पड़े वे हैं यही सबसे ओके है यार मेरे कोई लगता है इसके अंदर कोई होगा तो भी मैं अंदर आ चुका हूँ यहां प करो अभी तुम एकदम मस्त अराम कर लो क्योंकि आज रात को हमें एल रूबियो को मारने के लिए जाना है और ट्रैवर को बच्चाने के लिए जाना है और देखो गाइस यह बिजनस करता है एल रूबियो जो सामने से इतनी बड़ी बोट आ रही है ना इस पूरी की पूर इन सब का नतीजह उसे मिलेगा फिलाल अभी जल्दी से नहीं लोग चल के थोड़ा बहुत इंजॉय करते हैं उसके बाद अराम से सोईंगे क्योंकि लेस्टर ने साफ बोला हमें शाम को मेरे को सीधा कॉल करेगा और फिर हम एको पूरा प्लान बताएगा कि किस तरीके से म अपने मिशन पर जाने का बहुत हो गया डांस वगयरा फड़ा फट से अपने ड्रिंक खतम करते हैं और जल्दी से हम लोग चलते हैं लेस्टर ने हमें बोला है कि सबसे पहले ना हमें एक मस्त बोट का जुगाड करना है क्योंकि पानी की थूना लेस्टर को एक ऐसा रास् कर सकते हैं तो मुझे फड़ा फट से कोई ना कोई तो बोट ढूंड नहीं होगी बाकियर देखो मुझे ना कायो पैरिको आइलेंड का चपपा चपपा मालूम है इसलिए मुझे एक ऐसी जगा पता है जहां पर बोट मिलने के बहुत जादा चांसे से मेंस लेफ्ट साइट में क्या पीछे वाली साइट पे इनका टार्मिनल है जहां पर इनकी बहुत सारी गाडियां वगएरा खड़े रहती है तो वो सामने टार्मिनल पूरा नजर आ रहा है अब बस अगर हमें वहां पर बोट मिल जाएगी ना तो बहुत जादा बढ़िया रहेगा बट यह सामने वाले बंगलों पे कोई है यार फोन पे बात कर रही है अगर मैं इसके वहां पर जाओंगा तो कहीं चिला ना दे प्रॉब्लम हो जाएगी बहुत जादा मैं कोशिश करता हूं साइट से निकल लूँ बट हाँ थोड़ा सीन खराब हो जाएगा तो तू अपना च मुझा है कि वैसे यार जो इतना एरिया है यह तो जहां तक मुझे लगता है इधर तो सी माइंस नहीं लगे होंगे क्योंकि नॉर्मली जो बंदे आते हैं वह भी अपना यहां पर स्वीमिंग करते हैं बट मैं काम करता हूं मैं अंटर्वाटर स्वीमिंग कर लेता है मैं इंडर्वाटर जानी पारा लेट्स को हो गया हो गया पीछे पानी ज्यादा गहरा नहीं था आप इतने में कि इतनी पीछे तीन चार फिशे नजर आ गए और क्या ही मस्त यहां पर पानी है भाई कायो पैरी को आइलेंड एकदम ही स्वाच्छ जगा भाई यहां पर मस् लेट्स को फिलाल अभी हम लोग उस टार्मिनल पर पहुंचने वाले हैं मेरको डारेक्ट वहां सीधा बोर्ट के पास नहीं जाना चाहिए वरना प्रॉब्लम हो जाएगी मैं साइड सेंटर करूंगा तो ज्यादा बढ़िया रहेगा यहां पर बिना मैं चुप चॉप से एकदम आराम से मैं वेट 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 बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई गाइस शायद उसने मुझे देखा नी बच गया भाई मैं फूदे को सामने एक बंदा है उस तो सही है यहां पर कुछ रॉक्स थे तो मैं उसकी विज़ा से आया तो उसने मुझ इसे नी क्योंकि स्टन गन क्या होता है शायद लॉंग रेंज कम एफेक्ट करती है और बाइचांस अपना शोट में सुआना तो घरबड़ जाएगी फिलाल अभी मैं पास में आ चुका हूं यह इस तरफ में ही देख रहा है जब उस साइड देखेगा ना लेट सो ओ तीरी भाई उसने मेरे को देख लिया था वो शायद पीछे भी कुछ बंदों को मालूम पड़ गया है मेरे को किसी की तो चिलाने की आवाज आई थी वहां से पता नियार अगर वो यहां आ रहा होगा ना तो कोई दिकत निया है उसके भी स्टन गन बजा देंगे बठा यार किसी से कोई भी नहीं आ रहा है यही सही मोकाई यहां से आगे बढ़ने का अपनी गन मेरे हाथ में हमेशा रहेगी बस मेरा निशाना नहीं जोगना चाहिए सामने कितने भी बंदे आ जाए हम लोग इसली उन्हें हैंडल कर सकते हैं फिलाल मैं सोच रहता है यहां पर मुझे बो बोडी भी किसी को ना मिले वाई वेट मैं यहां पर बैठा हूँ और वो सामने आकर खड़ा हो गया है मैं इसे मार दुख है यार रुख जो नहीं नहीं अब भी नहीं इस पर पीछे से अटाक करेंगे यह बहुत ज्यादा तेज हैं मैंने इस पर निशाना लगा है ना उस फायता छोड़ो वोदे को सामने एक बंड़ रुख जा में उदर से जांगा इनी मैं उदर से जाने इनी वाला यार काश अब मैं एक बोत यहीं से मिल जाती तो कितना बढ़िया रहता वैसे वेट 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 शायत सामने एक बोट है बट मुझे वहाँ पे जाने के यार बढ़ो गई, देखो guys मैं आपको दिखाता हूँ, सामने ना दो-तीन बंदे खड़े वे हैं, और उधर ही एक boat भी है, अगर मुझे वहाँ तक जाना है, तो मुझे पहले उन दोनों बंदों को निप्ताना पड़ेगा, मैं एक बार इना देख लेता हूँ यही से, कि आखिरक एक बार में एक ही चलती है, तो इन दोनों को एक साथ मारना तो बहुत जादा ही hard वाला काम है, तो मैं ऐसा करता हूँ, चुप चाप वहाँ तक पोस्ता हूँ, क्योंकि शायद से उनके पास weapons नहीं है, एक के stun gun मारूँगा, और दूसरे बंदे के मुक्का मारेगा, उसे प security बढ़ा दिये, खैर डगन बोस उसके साथ जो मिल गया है, security तो भड़ाए गई ना आराम से, क्योंकि इस ताइम कसम से डगन बोस के पास ना बहुत जादा पावर है, इतनी जादा आर्मी है ना उसके पास, कि उससे इस ताइम पे कोई भी नहीं भीड सकता है, एक बार को नीचे से निकल जाए, okay, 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 हो गया, all right, तो अभी ना मैं चुप चाप से चलता हुआ, इन लोगों के पीछे आ चुका हूँ, अमना मुझे बस जल्दी से जाके, एक बंदे के stun gun मारनी है, और दूसरे बंदे के, मुक्का मारना भी भाग, भाग, भाई रुक जाओ, मैं लग रहा है कि यहां के जो बंदे है ना, उन्हें मालूम पढ़ चुका, ओ तीरी भाई, उन्होंने फॉयर करना भी स्टार्ट कर दिया, यार, यह मैंने क्या कर दिया, जल्द बाजी में, बट ठीक है, अभी जल्दी से लेस्टी कॉल करते हैं, बोट हमें मिल चुकी है, उ ओकेई, गाइस, तो अभी मैं इस बोट को धीरे धीरे भगाता हुआ, एल रूबियो की मेंशन की बैक साइट पे पहुचने वाला हूँ, क्योंकि लेस्टर ने में यही बोला था, कि इसके घर की बैक साइट पे कोई भी सिक्योर्टी गार्ड ने होता, और वहां की जो एं और दूसरी बात यह जो बोट है ना, यह इनी की सिक्योर्टी गार्ड के तो आखिर बैचारे कहां से बैचानेंगे, बहुत गंदी सिक्योर्टी लगा रहा है कि ऐसी बात नी है, बहुत अच्छी बात यह कि लेस्टर ने इस जगा पर आने का सबसे सही रस्ता ढूंड के रखा हुआ था, फिलाला भी ना, मैं यहां से बाहर निकलता हूँ, पहले हम लोग यहां पर अपना थोड़ा सा कवर ले करना, वेट कर लेते हैं, एक बार इधर उदर देख लेते हैं, कोई आ तो नी रहा ना, फिर विट विट विट, सही में, बाइसा बोट आके सामने से कोई, जार यह तो गंदा डरार है, बोट उसने आपर लाके रोक दिया है, और वो बोट से बाहर आ चुका है, यार शायद से इसने मुझे देख लिया है, मिर को इसे मार देना चाहिए, रुक जाओ, वो सामने जा रहा है, किसी को फोन भी कर रहा है, निकलती रही है, सामने इसे जो बंदे आ रहे हैं, उन्होंने भी मुझे देख लिया, अब यार है, मैंने क्या करा, मेरी M416 में तो एटलीस सप्रेसर लगा हूँ है, मुझे इसी से मार देना चाहिए था, अभी मैं सीधा घर में घुसने वाला हूँ, यहां पर जितने बंदे भागे हैं, पहले इनको मार के डाउन कर देते हैं, क्योंकि इन विचारों के पास गन नी थी, यहां के शायद से गार्डनर थे, या फिर वर्कर से नॉर्मल से, इनको मैंने मार दिया है, अभी इस वाली एंटरेंस से मुझे घर में घुसना है, बट सॉरी मुझे आपको भी मार ना से, अलगी बता रहा है, लेस्टर, ठीक है, यार उस सामने वाले मांटेन से भी ना मुझे कोई ना कोई तो मारने की कोशिश कर रहा था, खैर उसे छोड़ो, अभी मुझे आगे को बंदो को ध्यान से देखना चाहिए, ओ नहीं, वहां से यह उपर से कूद की नीच आ गया मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगा, जैसे सामने वाली विंडो से मुझे कोई देख रहा था, ओ तेरी, भाई साब, विंडो से ने पर सामने से जरूर भाग के आ गया, और इसको तो मैंने मार डाला है, फिलाला भी मुझे जल्दी से यहां से आके बढ़ना है, और थोड़ जाओ, और तेरी ऐसे की तैसे निकल यहां से तू भी, यह भी डाउन, यह भी डाउन, तीन से चार लोग मैंने यहां पर मार जोपो, भाई, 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 बहुत गंदी तरह इसने अपनी AK-47 फायर कर दी से सीधा मेर उपर, सामने से बहुत स जादा रिस्क हो सकता है, कहरे, इस बंदे को मैं एक बुलिट और मार देता हूं, पता चला है, यहां पर मरने की एक्टिंग कर रहा है, उसके बाद जटके से उठके बाई, आमें महार डाले, तो वो चीज बिलकुल नहीं होने चीए, फिलाल अभी यहां का तो रास्ता एक कैसे गिरेवे हैं, गाइस पता है नहीं यहां तो यह सारे के सारे छुप गए हैं, या फिर यहां पर इतनी बोडिगार्ट्स थे, मुझे बिलकुल भी समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि ऐसा हो इनी सकता भाई, एल रूबियो के घर में सिक्योरिटी ना हो, वैसे सिक्योरिट इतनी कम बिलकुल विश्वास नहीं हो रहा है, बट ठीक है, अभी मुझे उस रेड वाली बिल्दिंग के एकडम टॉफ फ्लोर पर जाना है, बट उससे पहले थोड़ा अगल भगल का भाई, यह लोग छुपे ही पड़े हैं कसम से रुख जाओ, अभी तो मैं बहुत फसने वाला हूँ, क्योंकि मैं भाग के सेंटर में आ गया था, मुझे लग रहा था कोई भी बनना नहीं आसपास, अभी मुझे दुबार से कवर में जाना होगा, हेलो भाई, हेलो, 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 पीछे, इसको मालू में नहीं था, वेट, शॉट गन है, शॉट गन तेर पह आ रहे हैं सामने से, मेरे पास अगर बॉब बाखेरा होते हैं, तो मैं इंको भी तक कपका माल डालता, थिक ठीक, सामने से एक आता हुआ, पीछे से, मुझे पता ही था, यह लोग पीछे से भी आ चुके है, एसको मारना है, सामने वाले को भी मार के लेफ्ट, अच्छा यह यह जो security ना वह रूब्यों की नहीं है यह अलग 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 ड्रेस में आ रहे हैं बट वो जो फुल आर्मर में आ रहे हैं तो भाई सब डगन बॉस की security है यह मतलब यह दोनों भाई अभी बहुत गंदी तरह मिल चुके हैं बाई मतलब डगन बॉस अपनी भी security छोड़ कर गया हुआ है यहां पर ओपर से मार रहा है वहीं मैं सोचू भाई मेरे bullets पढ़ का से रही है वेट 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 मैं बहुत गंदा फसने वाला हूं क्योंकि सामने स मैं टाप के आगा था वो तो अच्छी बात है इसने बिल्कुल भी देखा नहीं ठीक है तो भी हम लोग काफी जाज है यहां पर अंदर आ चुके हैं इस तरफ अंदर कोई है क्या है हेलो कोई है तो भाई पहली निकल आओ भार वेट यहां पर कोई भी नहीं है ठीक है जरूर जटके से आके गला ही पकड़ जाएगा सीधा सही बता रहा हूँ ठीक है ठीक है मिरको ना चलके उसके जैगवार को मारना पड़ेगा सबसे पहले क्योंकि अगर वो बाहर आया ना तो बहुत बड़ी गड़बड हो सकती है लेट्स को यहां से आगे बढ़ते है एक खाली पी लग गई वरना वो जैगवार मर गया होता क्यार मेरा उसे मारने का मन नहीं वो बिचारा क्यों खाली पीली मारा जा इनकी विजह से मैं भी इस रेट बिल्डिंग के बाहर आ चुका हूं इस पे उपर जाने की सीड़िया मुझे ढूणनी है और फटा फट यहां स उसने बाका वेट भाई ओ तीरी भाई इसने मौ पे कैसे घुसा मारा निकल तीरी एसी कि तैसी मुझे भी शॉटगन निकालेनी चाहिए शॉट में क्योंकि वही काम आती है सबसे ज़्यादा एक और ले तू एक और ले फिर पाई सहाब एक्दम सड़नली अटाक मार रहे भाई यह लोग ओके गाइस तो टाइम आ चुका है एल रूबियो को मारने का त्री टू वान लेट्स को गेट मैंने उपन कर दिया है बट एल रूबियो यहां सामने नहीं बैठा हेलो एल रूबियो जहां पर भी है चुप चाप से बाहर निकल ले ठीक है ना अभी कहीं प पर बैठ के अरहाम से वाइन पी रहा है और सिगरेट पी रहे हेलो ट्रैवर कहां पर है भाई गाइस इसकी बाते सुनने के बाद ना मुझे से मारने का मन बिलकुल भी नहीं कर रहा है उल्टा मुझे खुद को मारने का मन कर रहा है क्योंकि ऐसा लग रहा है यार सबसे मुझके डगण बहुसे फाइट करवा दी अपने फायदे के लिए और फिर उसके बाद इसकी फाइट्स होते चले गए और हम लोग इसके गार्ट्स को मारते चले गए बट इसको दुखिस बात का है कि वो जो गार्ट्स थे ना यह उनको अपने दोस्त अपने भाई की तरह म बट खाली पीली हमारी वजह से बिचारा यह इन सब में घुसा और उस चकर में इसके बहुत सारे बोडी गार्ट्स मारे गए बट बात आती है ट्रैवर पे तो ट्रैवर को डगण बॉस ने किड्नाप करवाया था और ट्रैवर उसी दिन यहां पर जितने भी बोडी गार् और उसे भागते हुए एल रूबियो ने देखा था बट उसे रोका नहीं क्योंकि एल रूबियो और कोई फाइट नहीं चाता था उसने जान मूच के उसे भागने दिया और हम खाली पीली यार यहां पर ट्रैवर को रेस्क्यू करवाने आ गए इसको मारने के लिए आ बात नहीं है तो तो मैंसे पक्का नहीं मारने वाला क्योंकि इसकी बातों से मेरे को यार बिल्कुल सचा लग रहा है अभी फिलाल खसम से यार इसने तो बिल्कुल उदास्था कर दिया मैं इतनी सारी इंवो लेकर आया था कि यहां पर कोई खतरनागे फाइट होगी पर इ इंतजार कर रहे है मेरा कि कम मैं नीचे हो रहे हैं लोग कम मुझे मारे ठीक है यार अभी न जल्दी से में अगर ट्रैवर प्लेन लेकर भागा है तो सीधी सी बात है उसके गाओं में जो एयरपोर्ट है वो पक्का वहां पर गया होगा तो अभी फटा-फट से मुझे भी या फिर हेलिकॉप्टर का इंतजाम करना होगा क्योंकि मुझे कुछ भी करके जल्दी से जल्दी लॉस सैंटोस पहुच के ट्रैवर को ढूणना है और यह बात में लेस्टर को भी बता देता हूं कि ट्रैवर यहां पर था ही नहीं वो पहली यहां से एसकेप कर चुका है या रॉब्यो लग तो नहीं रहाथा कि जूट बोल रहा या फिर हमें किसी फ्लैनिंग में फसाने की कोशिश कर रहा है यहां पर नम भाई मेंन गेट पे गार्ड है और वह रहा सामने हजिकॉप्टर लेस्ट को मुझे पता था यहां पर एक हैली पैड है बस यहां पर सिक सही नहीं है यार ये वो वाला नहीं है जो मैं सोच रहा था न उसका गेट अलग तरीके से उपन होता है बटना 100 km पर आ रहा है थोड़ा टाइम लगेगा पर पहुच जाएंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ओके गाइस तो अभी का प्लेन हो मैंने अपनी हेलिकोप्टर को तो एक दम यहां पर अराम से लैंड करवा दिया है पर अभी न मुझे आगे जाने में कसम से थोड़ा बहुत डर लग रहा है क्योंकि वो जो जट है वो शायद से वही जट है जो कि ट्रैवर कायो पैरी को आइलेंड से लेकर निकला था अलूबयो ने यही बोला था कि वह प्लेन लेकर भाग गया था प्लेन लेकर ट्रैवर यहां पर आया और जल्दवाजी में शायद उसका जट जो है क्रैश हो गया इसमें से काफी ज्यादा खतरनाग स्पार्क्लिंग कल रहे है मुझे लग रहा है मुझे इसके पास नहीं जाना चाहिए बट एक बारी में ड्राइविंग सीट पर देख लेता हूं यहां पर तो यह ट्रैवर नहीं है यहां पर दोनों सीट में से किसी एक सीट पर भी ट्रैवर नहीं है पीछे वाली भी सारी की सारी सीट खाली है यहां पर मतलब किसी एक यह ना ही ट्रैवर का जट है ना किसी और बंदे का जट है और यह जो पर सीइंग लगा हुए ना बुल का यह सिर्फ ट्रैवर की कार पर ही लगा हुआ था पर अभी भी कुछ समझ नहीं आ रहा है कि एक बार को मान लेते हैं ट्रैवर कायो पैरिको आइलेंट से यह वाला प्लेन लेकर आया और उसका प्लेन यहां पर क्रैश हो गया तो हो सकता था कि उसे खूस्पिटल ले जाया जाया या फिर वो खूद खूस्पिटल चला गया उसके बाद या फिर एम्बुलेंस वाले आके उसे उठा के ले गए हूँ तो फिर उसकी गाड़ी यहां पर होने का मतलब क्या है यह नहीं समझा रहा ऐसा थोड़ी होगा कि वह पहले वहां पर गया फिर दुबारा गाड़ी लेकर आया फिर उसका एक्सिडेंट हो गया और वो फिर चला गया पता नहीं यह क्या सीन है अभी नामले लेस्टर को ट्रेस करके उसकी लोकेशन पता करनी होागी मैंने लेस्टर काल किया था लेकिने भी रात के चार बज़रे हैं तो सीडी सी बात यह अर् लेस्टर majd क्यास पोर्ण यह कुछ संदर इन भार होगा तो चलो गाईस आज किस वाली वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वाली वीडियो ची लगी हो तो फड़ा फट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना इस वीडियो पर एम करते हैं 1.5 मिलियन लाइक के लिए तो सभी लोग जाओ दली से लाइक का बटन बाके गोल कम्प्लीट कर दो और जो भी चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना नीचे जो रैड कलर का सब्सक्राइब का बटन आ रहा है उसे फड़ा फट से दबा दो और अगर आप इंस्टाग्राम पर हो तो मुझे भी वहां पर फोलो करना मत भूलना लिंक की नीचे डिस्क्रिप्शन में है तो ओके गाइस आज कुस वाले वीडियो में इतना ही मिलते हैं के लिए वीडियो में गुड़ बाई झाले वीडियो में गुड़ दो और आप बाई